दोस्तो एक 140 करोन भारतियों का पदला और खत्म करदी मालदीब के होटल की रेटिंग करदी बुकिंग कैंसील दोस्तो एक बहुत बड़ी चीज होती है पब्लिक सेंटीमेंट और सोसल मीडिया में चल रहे कैमपेंग बाइकाट मालदीब उसने पब्लिक सेंटीमेंट के तरीके से दर्च किया और लगातार भारत के अंदर से हजारों लोगों ने मालदीब के लिए जाने वाली सिप कैंसील करती होटल की बुकिंग कैंसील हो गई और करोडों का नुकसान या सायद कह सकते हैं कि अर्बों का नुकसान होने वाला है आने वाले समय में मालदीब को जो की बहुत बड़ी बात है और 140 करोड की आबादी कुछ कम नहीं होती दोस्तों और भारस से घूमने जाने वालों की संख्या काफी ज्यादा मात्रा में है मालदीप के लिए और दोस्तों आप लोगों की जानकारी के लिए बताते हैं तो मालदीप की पूरे एकनॉमी 25% उस की आती है और आप लोगों की जानकारी के लिए बता दें तो टूरीज में होने वाले जो इन डारेक्ट जॉब क्रियेट होते हैं वहां से होती है और दोस्तों सबसे बड़ी बात कि इंप्लाइमेंट में भी बहुत जबर्जच जटका लग सकता है मालदीप के अंदर क्यो तो ये मान के चलिए दोस्तों कि मालदीप में अनिप्लाइमेंट की क्रॉबलम क्रियोट हो जाएगी और दोस्तों आप लोगों को बता दें तो मालदीप दुनिया की सबसे लगजरी डेस्टिनेशन लगजरी टूरिस्ट डेस्टिनेशन में गिनी जाती है और जहां पर छ भारत की बेस्ट लगजरी टूरिस्ट डेस्टीनेशन के लिए बेस्ट च्वाइज रहा करता था और भारत के लगबक सभी सेलिब्रिटी छुट्टिया मनाने के लिए बाकाइदा वहां पर बुकिंग किया करते थी और लाखों इस्पेंट किया करते थी लेकिन अब जिस तर परकार ने कुछ एंटीमेशन दिया है इन सभी सेलिब्रिटी को इन तक एप्रोच बढ़ाई है और उसकी वज़ा से लोगों ने सीधे सीधे मालदीप को रिप्लेस करने के लिए लच्छ दीप को हाईलाइट करना सुरू कर दिया दोस्तों कुल मिला कर देखा जाए तो मा भारत के मार्केट से पैसा निकालना है तो भारतियों का सम्मान करना पड़ेगा और जिस परकार के खराब रेसिस कमेंट जारी किये गए थे कुछ पॉलिटीसियंस के द्वारा और मालदीप पर उसका असरब दिखने लगा है पहले तो तीन सीटिंग डिप्यूटी मैनिस् उन्होंने एक के बाद एक अपने बयान जारी करने शुरू कर दिये और भारत की तरफ से आ रही प्रतकिरिया को सर आखों पर बैठाया और दोस्तों बात करें जहां मालदीप के लिए एपॉर्चिनिटी खत्म होने वाली है तो वहीं लच्छ दीप के लिए नया दरवाज खुलने वाला है और अब देखना यह होगा कि भारत की गौर्मेंट किस तरीके से फ्रंट फुट पर आकर लच्छ दीप को डेवलप कर पाती है जहां वाकई में भारत की सरकार और लोकल बिजनस मिल करके लच्छ दीप को मालदीप जैसा बना सकते हैं क्या लच्छ दीप अब उस प्रकार की फैसलेटी को डेवलप नहीं किया जा सकता बिलकुल मालदीप की तरज पर क्या ऐसा नहीं हो सकता दोस्तों कि हम भारती भी मालदीप की तरह की फैसलेटी लच्छ दीप पर इंजॉय कर सकें इसके लिए जरूरी होगा उस इलाके की अच्छी तरीके से और अब डेफिनेटली पियम मोदी की उस ट्रिप के बाद और इतने बड़े जो कंट्रोवर्सी के बाद मालदीप बियस लच्छ दीप की कंट्रोवर्सी के बाद 110 परसेंट लच्छ दीप का डेवलपमेंट हो सकता है और दोस्तों अब जरूरत है तो लच्छ दीप को बह पारें टूरिस्ट भी अट्रैक्ट हो एक बहुत अच्छा सोर्स आफ इंकम बन जाएगा वहां के लोगों के लिए भी और भारत के लिए भी एक अच्छा रिवेन्यू इस्ट्रीम वहां से जिनरेट हो सकता है और दोस्तों हमारे हिसाब से भारत के अंदर अभी इतने सारे अच्छे डेश्टिनेशन मौजूद है जो बेहद अंडर रेटेड है और जहां डेवलम्मेंट का काम करके वहां से अच्छे रिवेन्यू इस्ट्रीम जेनरेट किया जा सकता है और सबसे बड़ी बात दोस्तों मालदीब के साथ जो हुआ उससे हम सब को सबक लेना सेंटिमेंट कितनी बड़ी चीज होती है यह हमें समझ लेना चाहिए दोस्तों मालदीब के कुछ लोगों के गलत कमेंट की वजह से आज मालदीब की टूरीज्म इंडरस्ट्री बहुत बुरी तरीके से प्रभावित होने वाली है और हो सकता है आने वाले सालों में उन्हे बहुत बड़े क्राइसिस से गुजरना पड़े और बरती सोशल मीडिया की ताकत पर आपकी क्या राय है क्या आपको लगता है कि लच दीब मालदीब जितना सुन्दर बन सकता है तो दोस्तों अपना ओपीनियन कमेंट बाक्स में जरूर बताएं और दोस्तों ऐसी ही नाल लोगों को मिलती रहे तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही अगली वीडियो में फिर आपलों से मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार